सो हेलो बच्चों, मेरे यहाँ रैंक इनरिचमेंट बैच और TargetBatch, TargetBatch हम कहते हैं जो एक साल ड्रॉप लेता है, मल्टीपल ड्रॉप वाले भी एक साल और ड्रॉप लेते हैं या फर्स्ट टाइम ड्रॉप वाले बच्चे एक साल ड्रॉप लेते हैं, उसको हम TargetBatch बोलते हैं। TargetBatch की मेरे यहाँ खास बात क्या होती है, लगभग पूरे वीक क्लास चलती है, रोज थ्री क्लासेस होती हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी। और यहाँ पे मैं सिर्फ तीन बैचेस बनाता हूँ। दो बैच टारगेट के होंगे, एक रैंक इनरिचमेंट बैच होगा जो तेईस तारीख से शुरू हो रहा है, हालांकि उसमें बहुत कम बच्चे लेते हैं, और एक हिंदी बैच होता है। हिंदी बैच में मेरे यहाँ इस साल तीन सॉलिड सिलेक्शन हो रहे हैं और दो बच्चे एस सी एस टी के ही हैं, उनका भी सिलेक्शन हो सकता है। तो एक बैच से पांच सिलेक्शन जो पहली बार हमने कीर्तिमान सोचा है कि ये शायद इस साल आने वाला है, एक तो टॉप भी कर रहा है। तो हिंदी बैच बेसिकली हम कंप्लीट हिंदी में ही रखते हैं, हिंदी में किताबें, हिंदी में ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज, एक तरफ इंग्लिश एक तरफ हिंदी। तो हिंदी में ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज होता है, हिंदी में किताबें होती हैं और हिंदी में ही पढ़ाया जाता है और एचओडी पढ़ाते हैं। अब एचओडी लोग हिंदी में पढ़ाना थोड़ा सा हर जगह मना करते हैं, मेरे यहाँ भी कर रहे थे, लेकिन उन्होंने देखा कि यहाँ पे मेरे पास पर्टिकुलरली Dehradun में AviralClasses में हिंदी का पिछले दो तीन सालों से अच्छे स्टूडेंट आ रहे हैं। उनको पता चला, क्योंकि दूसरे इंस्टीट्यूट में क्या होता है, शुरू तो हिंदी करके करते हैं कि हम बोलेंगे तो हिंदी में ही और साइंस के टर्म इंग्लिश में होते हैं, लेकिन और वो तो हर जगह वही होते हैं, बच्चे समझ जाएंगे, ट्रांसलेट कर देंगे, इस तरह से कह के करते हैं, किताबें भी दे देते हैं, लेकिन कुछ दिन के बाद वो इंग्लिश में आ जाते हैं या एक प्योर इंग्लिश वाले टीचर को हिंदी बैच दे दिया जाता है और मैक्सिमम स्टूडेंट अप्रॉक्स 90-95% स्टूडेंट पूरे साल स्ट्रगल करते हैं। तो अगर आप कन्विंस ही नहीं हो अपने लैंग्वेज ऑफ स्टडी पे, आपको कुछ समझ में ही नहीं आ रहा कि ये टर्म क्या है, ये शब्द क्या है। केमिस्ट्री में बड़ा क्लिष्ट, बड़ा टिपिकल से हिंदी शब्द होते हैं और उसका इंग्लिश, बायोलॉजी में बहुत मुश्किल होता है, फिजिक्स फिर भी एक बार चल सकता है, लेकिन ये दोनों बिल्कुल नहीं चलते, इनफैक्ट फिजिक्स में भी नहीं चलता। अब बच्चों को अगर इंग्लिश पढ़ाया जाए तो पहला आधी एनर्जी तो उनकी ट्रांसलेशन में निकल जाती है, और हिंदी के बच्चे फ्रैंकली स्पीकिंग मुझे कहते हुए बिल्कुल भी संकोच नहीं हो रहा है, सबसे ज्यादा डिसिप्लिन होते हैं, सबसे ज्यादा डिसिप्लिन होते हैं। मेरे यहाँ हिंदी की क्लास आखिरी दिन तक पूरी स्ट्रेंथ थी और इंग्लिश वाले बैचेस में जो नॉर्मल टारगेट बैचेस होते हैं उसकी स्ट्रेंथ दिसंबर से ही कम होनी शुरू हो गई थी। फरवरी हम अट्ठाईस को सिलेबस खत्म करते हैं, ये हमारा फिक्स है। तो फरवरी तक आते आते दस परसेंट अटेंडेंस रह गई थी, बीस परसेंट अटेंडेंस रह गई थी, ये हालत थी। तो आप सोचो कि ऐसे बैच के साथ अगर इनजस्टिस किया जाए तो ठीक नहीं होता है। तो हिंदी बैच भी और TargetBatch और रैंक इनरिचमेंट बैच तीनों स्टार्ट हो रहे हैं। हॉस्टल भी है मेरे यहाँ, बहुत ही बेहतरीन हॉस्टल्स हैं, पीजीज बहुत सारे हैं जो जनरली आठ हज़ार से ग्यारह बारह हज़ार की रेंज में, depending on your choice and location and of course आपका टेस्ट इस पे डिपेंड करके मिल जाता है। लॉन्ड्री सर्विस भी फ्री रहती है मोस्ट ऑफ द केसेस में, नहीं तो हम करवा देते हैं तीन चार सौ में चालीस कपड़े पूरे महीने के। और एनवायरनमेंट बहुत अच्छा है, सेफ है Dehradun. जिन बच्चों को, जिन पेरेंट्स को इंटरेस्ट हो Dehradun आने में, तो मेरी मेंटरशिप में यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। बैचेस, एक बैच तो अभी कल ही शुरू हुआ है, टारगेट बैच हिंदी मंडे से स्टार्ट होने वाला है, और जो रैंक इनरिचमेंट बैच है उस तो तेईस को स्टार्ट हो रहा है, बट उसमें 500 प्लस आना कंपलसरी है। अगर आप 500 प्लस नहीं आ रहे हैं तो आप मान लो क्लोज उसके आ रहे हैं, आपसे अंडरटेकिंग लेंगे कि अगर नहीं आया और आपकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं हुई, नहीं आया मतलब इस साल का रिजल्ट तो अभी आया नहीं है, सबने आंसर की देख के प्रेडिक्ट किया है, और आपकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं रहेगी तो हम आपको वापस टारगेट बैच में भेज देंगे, क्योंकि रैंक इनरिचमेंट बैच की फीस भी बहुत कम है, पाँच पचास हज़ार प्लस जीएसटी फीस है, और अगर पाँच सौ पचहत्तर प्लस आपके आ रहे हैं सिर्फ पच्चीस हज़ार प्लस जीएसटी फीस है, हॉस्टल वॉस्टल अलग है। तो ये सारा हमारे टारगेट बैच का सिचुएशन है। इस साल 71 बच्चे 600 प्लस लेके आ रहे हैं। उसके बाद S C, S T, O B C Uttarakhand में आपको पता है ई डब्ल्यू एस के कट ऑफ नीचे जाते हैं, तो ये सारे अलग से हैं। 600 प्लस उत्तराखंड में स्टेट कोटा में सेफ है। हमने 600 प्लस और में उनको काउंट किया है जो उत्तराखंड के हैं, और बाकी स्टेट के 620 प्लस को काउंट किया है हमने कि वो बच्चे इस छह सौ, सेवेंटी वन बच्चों में वो हैं। 670 से ऊपर मेरे यहाँ पे 7 बच्चे हैं, और ये इस साल मुझे लगता है और अच्छा होगा। ये हमारे एक्सपेक्टेशन के भी बियॉन्ड था, हमने भी नहीं सोचा था इतना अच्छा आ जाएगा। So it was all due to hard work, motivation और एक कंटिन्यूअस टेस्टिंग। टेस्टिंग बहुत होती है, हर वीक टेस्ट लेते हैं, वो भी दो सौ क्वेश्चन का, 720 नंबर का। तो उस टेस्टिंग से बच्चा निखर जाता है। तो मुझे उम्मीद है कि आप अगर अपनी जर्नी में वो आगे बढ़ाना चाहते हैं NEET में, तो हमारे यहाँ आप आ सकते हैं। Thank you very much, bye bye, take care.